Welcome to Incredible Study. I am Chandan Kumar. We are going to read class 10th lesson second, Me and the Ecology Bit. हम लोग इसमें पार्ट वन में कर लिए थे और part 2 बाकी रह गया था, पेज नंबर 18। अब हम लोग यहाँ से शुरू करते हैं। लिसन मिस ग्रीन, सुनो मिस ग्रीन, आई से मैं कहता हूँ, मैं यानी जिम। जिम कहता है कि सुनो Miss Green, save those papers for the school pickup, उस पेपर को सेव रखिए, बचा कर रखिए उस स्कूल के बच्चों के लिए, उस स्कूल के बच्चों को उठाने के लिए। And they can be made into new paper, और वे लोग यानी वे जो बच्चे के स्कूल के जो बच्चे हैं वे लोग उस पेपर को नए बना सकते हैं, यानी रिसाइकलिंग कर सकते हैं। सेव एल्युमिनियम कैंस टू, और एल्युमिनियम कैन यानी एल्युमिनियम का डिब्बा जो है उसको भी सेव करके रखिए, उसे भी रिसाइकलिंग किया जा सकता है। Like the last school pickup she asks, वह पूछती है कि क्या उस अंतिम या अपने पिछले स्कूल पिकअप के जैसा। व्हेन यू सेड, जब तुम कहा था, you had come and pick up they, pick up them, pick them up, और जब तुम कहा था कि तुम आओगे और उसे उठाओगे, बट लेकिन यू नेवर शोड अप, लेकिन तुम कभी दिखाई नहीं दिया। इट्स इजियर टू थ्रो, इसे फेंक देना बहुत ही साधारण है। Them away a few at a time than have a big mess like that, कह रहे कि इसे फेंक देना बहुत ही आसान है, एक बड़े मेस के रूप में, बड़े गंदगी होने के रूप में, हमारे पास एक बड़े गंदगी होने के रूप में इसे एक क्षण, एक क्षण के लिए, एक समय के लिए इसे फेंक देना ही आसान है। I get tried, I get tired to, tired of trying to get Miss Green to do something about ecology, मैंने कोशिश कर कर थक गया मिस ग्रीन को समझाने के लिए, समझाते समझाते ये थक गया। क्या समझाया? तो अबाउट इकोलॉजी, यानी इकोलॉजी के बारे में कुछ करने के लिए ये जिम जो है वो मिस ग्रीन को समझाते समझाते ये पूरी तरह से थक गया और थक करके और ये अब आगे जाता है, कह रहा है कि I go to Mister Johnson's house, और मैं अब मिस्टर जॉनसन्स के घर जाता हूँ। He makes a run for his car, वह अपने कार से रन करते हैं, यानी वो अपने कार को दौड़ाते हैं, बट लेकिन I can run faster than he can, और लेकिन कह रहा है कि मैं उतना दौड़ सकता हूँ जितना कि उनका कार दौड़ता है, उतना मैं तेज दौड़ सकता हूँ। Just trying to get to the post office before it close, he says huffing and puffing, वह हाँफते हुए, वह कहता है हाँफते हुए एंड झुलझुलाते हुए, हफिंग एंड पफिंग यानी हाँफते हुए और झुलझुलाते हुए कहता है कि मिस्टर जॉनसन्स को उनके पोस्ट ऑफिस पहुँचने के करीब, यानी क्लोज, उसके पोस्ट ऑफिस के क्लोज यानी समीप पहुँचने से पहले ये कोशिश कर रहा है। क्या कर रहा है? और अब मिस्टर जॉनसन से, मिस्टर जॉनसन से ये जिम बोल रहा है, यू गॉट टाइम, आपके पास समय है। आई से मैं कहता हूँ, यानी जिम कहता है कि आपके पास समय है। You even got time to walk, आपके पास टहलने कर भी जाने के लिए समय है, टहलने के लिए भी समय है। इट्स ओनली टू ब्लॉक्स, और जो मिस्टर जॉनसन का जो ऑफिस है वह केवल दो ब्लॉक का है। You shouldn't take your car when you didn't need to, कह रहा है कि आपको, ये जिम बोल रहा है मिस्टर जॉनसन से कि आपको अपनी कार नहीं लेनी चाहिए जब आपको इसकी आवश्यकता न हो। To walk would be good exercise, टहलना, टहलना अच्छा हो सकता है, अच्छा एक्सरसाइज हो सकता है, अच्छा व्यायाम हो सकता, व्यायाम होगा। एंड सेव ऑन गैस, और गैस भी बचेगा। एंड नॉट पोल्यूट, और पोल्यूशन भी नहीं फैलेगा, पर्या गंदगी भी नहीं फैलेगा। दैट्स इकोलॉजी, यही है इकोलॉजी। They sure are, और ये सुनिश्चित करते हैं। आई से मैं कहता हूँ, we had a lot about trees and ecology in school. वो कहता है जिम कि हम लोग के पास स्कूल में इकोलॉजी और ट्रीज यानी वृक्षों के बारे में बहुत सारा था। They make the air better and stuff like that, और वे लोग उस हवा को और अच्छा बनाते हैं, यानी उस वृक्ष जो लगाया था, वृक्ष और इकोलॉजी जो स्कूल में था, उस पेड़ से और इकोलॉजी से वो बोलता है कि जो हवा है ना वो और अच्छा बनता है। एंड स्टफ और दूसरा पदार्थ भी, डेट लाइक जैसे कि see that trees over there. अब जिम बोलता है कि see that trees over there, वहाँ देखिए, उस पेड़ को देखिए। ही सेज, वह कहता है, pointing to where there isn't any tree, और वहाँ पर वो जिम जो है मिस्टर जॉनसन को वहाँ पर दिखा रहा था, वहाँ पर पॉइंटिंग कर रहा, बतला रहा है जहाँ पर कोई वृक्ष ही नहीं है। I don't see any tree I tell him, तो मिस्टर जॉनसन जो हैं वो जिम से कहते हैं कि मैं किसी भी प्रकार को पेड़ को नहीं देखता। ऑफ कोर्स नॉट, बेशक नहीं। ही सेज, जिम कहता है कि बेशक नहीं। एंड नो ग्रास आइदर, और यहाँ पर इधर उधर कहीं भी घास भी नहीं है। बिकॉज क्योंकि you made a path there taking a shortcut from Mrs Green.
ग्रीनिज कह रहा है कि, कह रहा है कि देखिए यहाँ पर ना तो कोई वृक्ष है और ना ही कोई घास है, क्योंकि आप जो है ना वो मिसेज ग्रीन के यहाँ से एक शॉर्टकट पैथ बना दिए, शॉर्टकट रास्ता बना दिया है यहाँ से वहाँ तक। There was a little trees just starting to get bigger there until you kill it by trying to jump over it every day. कह रहा है कि यहाँ पर जो भी छोटा वृक्ष है, जो भी छोटा पेड़ है, ट्री है, वो जैसे ही बढ़ना शुरू करता है, जैसे ही बड़ा होता है, तब तक आप उसे मार देते हैं, किल कर देते हैं, यानी उसको बर्बाद कर देते हैं। By trying to jump over it, इस पर उछल कूद करने के दरमियान और उछल कूद करने के प्रयास कर करके इसे वृक्ष को आप मार देते हैं। एवरी डे यानी प्रत्येक दिन। रिमेंबर, याद है? ओह आई से, मिस्टर जॉनसन कहते हैं ओह। And taking about not driving when you can walk, करे कि आपको तो, आप तो बात कर रहे हैं नॉट ड्राइविंग का, गाड़ी नहीं चलाने का। व्हेन जब यू कैन वॉक, जब आप टहल सकते हैं, करे कि जब आप टहल सकते हैं तो आपको तो गाड़ी चलाने का बात भी नहीं करना चाहिए, गाड़ी चलाने के लिए बात भी नहीं करनी चाहिए। You drive your motor bike round and round and round your backyard all all summer, करा कि आप पूरे समर में, पूरे गर्मी में अपने घर के पीछे, बैकयार्ड यानी घर के पीछे, अपने घर के पीछे राउंड एंड राउंड यानी गोल गोल यानी चारों तरफ अपने मोटर बाइक को चलाते हैं, ड्राइव करते हैं। And your snow mobile all winter, और जो आपका स्नो मोबाइल है, स्नो मोबाइल यानी जो बर्फ़ पर चलने वाली गाड़ी होती है, वो आपका जो स्नो मोबाइल है वो पूरे विंटर में, पूरी ठंडी के दिनों में आप चलाते रहते हैं उसे। इजंट दैट वेस्टिंग पावर, क्या यह शक्ति बर्बाद करना नहीं है? एंड मेकिंग नॉइज पोल्यूशन, और क्या यह ध्वनि प्रदूषण बनाना भी नहीं है? Too but it's fun I say, लेकिन मैं कहता हूँ कि यह एक मजाक है। वेल, अच्छा, I enjoy taking the car to the post office he says. Johnson कहते हैं कि अच्छा, मैं तो पोस्ट ऑफिस से पोस्ट ऑफिस तक जाने में, कार से पोस्ट ऑफिस तक कार से जाने में इंजॉय करता हूँ, बट लेकिन now you have made me too late, लेकिन तुम अब मुझे बहुत ही ज़्यादा लेट कर दिए हो। जिसे जॉनसन जो है वो अपने कार से जा रहे थे तो ये जिम जो है जाकर के उनको रोकता है और रोक करके बातचीत करने लगता है। जो भी बात करता है वो तो पीछे पढ़ लिया गया है और इसे बात करते करते उनको बहुत सारा, बहुत ज़्यादा लेट कर देता है। तो ये बोलते हैं कि but now you have made me too late, लेकिन तुम मुझे बहुत ज़्यादा ही लेट कर दिए हो। He goes the house looking very mad, और वह पूरी पागलता से एकदम बहुत अजीब तरह से चेहरे कर करके वह अपने घर की ओर देखकर चले जाते। देन तब आई रिमेम्बर, तब मुझे याद आता है, ही हैजंट पैड मी, वह उसने मुझे पैड नहीं किए, वह उसने मुझे पैड नहीं किए। जैसे जिम, जो जिम है वो कचरा वचरा उठाता है तो जैसे उठाता है तो वह कुछ ना कुछ पैसा लेता है, तो जॉनसन के भी घर पर जा कर के पैसा लेता है। तो इसको ये तो बात करने वरने में भूला जाता है, लेकिन जब वो कुछ दूर चल जाते हैं तब इसको याद आता है कि जो जॉनसन है वो मुझे पैसा तो दिए ही नहीं। बट लेकिन I decide to wait until next Saturday, लेकिन जिम कहता है कि मैं निर्णय करता हूँ प्रतीक्षा करने के लिए अगले सैटरडे को। एटलीस्ट कम से कम I made him not pollute with his car for once, और जिम कहता है कि कम से कम मैं एक बार के लिए तो उनके कार से प्रदूषण नहीं होने दिया। I don't talk to the rest of my route about ecology, मैं परिस्थितिकी के बारे में अपने रूट, अपने रास्ते से, अपने बचे हुए रास्ते के बारे में बात नहीं करता। इट्स वेरी बोरिंग वर्क, और यह बहुत ही उबाई, उबाऊ, उबाऊ कार्य है। दिस इकोलॉजी बिट, यह परिस्थितिकी फलक। बट लेकिन व्हेन आई गेट होम, लेकिन मैं जब घर जाता हूँ, I see my mother using the electric mixture, जब जिम घर पर जाता है तो वो अपने माता को देखता है, क्या देखता है तो इलेक्ट्रिक मिक्सचर को, जो इलेक्ट्रिक मिक्सचर होता है उसको प्रयोग करते हुए। यू शुड, यू शुड आपको करनी चाहिए, डू आपको करनी चाहिए, do that with your old age better. ये कह रहा है कि आपको इसका उपयोग तब करनी चाहिए जब आपका जो ओल्ड एज है वो बीटर हो जाए, मतलब जिस जब आप बूढ़ी हो जाए, मतलब आप काम करने के लायक न रहें, तब आपको ये करनी चाहिए। I point out to her, मैं उसे बताता हूँ। अब जिम जो है वो अपने माता को बताता है कि आपको ये सब यूज करनी चाहिए, लेकिन तब करनी चाहिए जब आपका एज जो है वो ढल जाए।
सेव ऑन इलेक्ट्रिसिटी, और बिजली को बचाइए। Women use too many electric things, औरतें जो है ना वो बहुत सारी इलेक्ट्रिक थिंग्स को, बहुत सारी बिजली की चीज़ को वो उपयोग करती है। She says in a very cold voice, और जिम की जो माँ है वह बहुत ही कोल्ड वॉइस में, बहुत ही ठंडी आवाज़ों में, एकदम सुहाना आवाज़ों में बोलती है। क्या बोलती है? तो so who watches TV twenty seven hours a day round here, ये कह रही है कि तो वो कौन है जो एक दिन में, एक दिन में सत्ताईस घंटा, देखिए यहाँ पर ट्वेंटी, ट्वेंटी सेवन दिया है, ये उसकी माँ बोल रही है, एक तरह से वो उसकी माँ उसको ब्लेम कर रही है और वो कह रही है कि वो कौन है जो एक दिन में सत्ताईस घंटा टीवी देखता है यहाँ पर। और is that some other kind of electricity, और क्या यह इलेक्ट्रिसिटी का यह सब कुछ दूसरा प्रकार है। सी व्हाट आई मीन, देखो मेरा क्या मतलब है। Nobody is willing to do anything about ecology. Jim कहता है कि किसी का भी इच्छा नहीं करता है परिस्थितिकी के बारे में कुछ करने का, परिस्थितिकी के बारे में कुछ करने का किसी का भी इच्छा नहीं करता है, एक्सेप्ट मी, मुझे छोड़कर। ये जिम कह रहा है कि किसी को भी इच्छा नहीं करता है परिस्थितिकी के बारे में कुछ करने के लिए मुझे छोड़कर। And nobody listen to me, और कोई भी व्यक्ति है जो मेरे बात को नहीं सुनता। थैंक यू, आज के लिए इतना ही, और अगले वीडियो में लेकर आएंगे इसका क्वेश्चन आंसर। तब तक आज के लिए इतना ही। अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, कमेंट करके ज़रूर बताइए।